तो अब हम देख लेते हैं Mid Side Compression के कुछ एग्जाम्पल्स। तो यहाँ पर हमारे पास एक ड्रम लूप है और इसे हम Mid Side Compression के एग्जाम्पल के तौर पर यूज़ करेंगे। तो Mid Side Compression के लिए हमें सबसे पहले तो यहाँ पर एक चेन से हमें Mid Side Compression पूरा बनाना पड़ेगा, क्योंकि वो सबसे इजी वे होगा कि मैं आपको एक डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा सकूँ। तो मैं क्या करूँगा कि मैं एक ई क्यू एट ले लेता हूँ और मैं इसे अपने चैनल पर लोड कर देता हूँ और फिर मैं एक कंप्रेसर ले लेता हूँ। ठीक है, तो हमने पहले एक ई क्यू डाला है, फिर एक कंप्रेसर डाला है। हम एक चेन क्रिएट करेंगे और उसकी मदद से हम एक Mid Side Compression का एग्जाम्पल यहाँ पर देखेंगे। तो मैं काम करूँगा कि मैं दोनों को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर इन्हें ग्रुप कर दूँगा। तो हमारा ग्रुप अभी रेडी हो गया है, हमारा ऑडियो इफ़ेक्ट रेडी हो गया है यहाँ पर रैक। इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर एक चेन है, हम इसे डुप्लीकेट कर लेंगे ताकि हमें सेम चेन दो मिल जाए। मैं पहले वाले को रीनेम कर देता हूँ मिड और दूसरे वाले को मैं रीनेम कर दूँगा साइड्स। ठीक है, तो ये हो गया हमारा मिड्स, ये हो गया हमारा साइड्स। अब मिड्स में हमें जाकर हमारे साइड की फ्रीक्वेंसीज़ को कट करना है। तो मैं यहाँ पर ई क्यू में जाऊँगा और एम और एस में जाऊँगा और फिर यहाँ पे एडिट मोड में हम एम पे क्लिक करेंगे तो वो एस पे चला जाएगा और इसकी मदद से हम यहाँ से अपनी साइड फ्रीक्वेंसीज़ को कंप्लीट कट ऑफ कर देंगे। और सेम ऐसे हम करेंगे साइड्स में, हम एम एस मोड पे जाएंगे और अपने मिड्स की सारी फ्रीक्वेंसीज़ को कट कर देंगे ताकि हमें सिर्फ साइड की फ्रीक्वेंसीज़ मिले। तो हम इसे एक बार सोलो करके सुनते हैं साइड्स को और मिड्स को। आप सुन सकते हो कि साइड्स की फ्रीक्वेंसी में सिर्फ स्नेयर ही प्ले हो रहा था, वो इसलिए क्योंकि स्नेयर के पास ही सारे साइड इन्फॉर्मेशंस हैं और बाकी सब जो लूप में है वो हमारे मिड इन्फॉर्मेशन में है, जैसे कि किक और हाई हैट्स, ये सारी चीज़ें। तो हमें अब डिसाइड करना है कि हमें इस ऑडियो को कैसे आगे ले जाना है, हमें क्या कंप्रेस करना है। हम यहाँ पर मिड्स भी कंप्रेस कर सकते हैं और हम यहाँ पर साइड्स भी कर सकते हैं। तो हम पहले मिड्स से स्टार्ट करेंगे। हम इसका रेशियो रखेंगे फोर इस टू वन। हम या तो इसे टू थ्री इस टू वन रख देते हैं अ, क्योंकि हमें इसे ज़्यादा कंप्रेस नहीं करना है। हम इसके अटैक को मॉडरेट रखेंगे, रिलीज़ को हम फास्ट रखेंगे और अब हम सुनते हैं।
इसे मैं सोलो कर देता हूँ। तो आप सुन सकते हो कि कैसे ये कंप्रेशन हो रहा है। मैं यहाँ पर यूनिटी गेन कर लूँगा। ठीक है, तो अभी आपको ऐसा लगेगा कि कुछ हुआ नहीं है एक्चुअल में, क्योंकि हमने गेन को कॉम्पनसेट कर दिया है। इसके बाद हम साइड इन्फॉर्मेशन को भी थोड़ा सा और ज़्यादा कंप्रेस करेंगे, तो हम four is to one ratio रखेंगे और अटैक को भी ऑलमोस्ट क्विक रखेंगे और रिलीज़ को थोड़ा सा मॉडरेट। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर साइड्स पे भी कंप्रेशन कर दिया है। अब हम इन दोनों को सुनते हैं कि कैसे हमारे रैक में चेंजेस हुए हैं। मैं इसे ऑन ऑफ कर देता हूँ एक बार, ए एंड बी करके सुनते हैं। तो आप देख सकते हो कि कैसे मिड साइड प्रोसेसिंग से हमारे जो ड्रम्स हैं वो ज़्यादा टाइट हो गए और उनमें एक काफ़ी अच्छी सी शाइन भी ऐड हो गई है, जो एक अच्छा सा प्रेजेंस देती है मिक्स में। तो ये एक बेसिक सा टेक्निक है हमारा मिड साइड का। आप इसे मास्टरिंग स्टेज में भी यूज़ कर सकते हो, आप इसे किसी भी एलिमेंट में भी यूज़ कर सकते हो जिसमें आपको आपके साइड इन्फॉर्मेशंस को और आपके मिड्स को कंप्रेस करना हो अलग से। तो ये था हमारा Mid Side Compression के कुछ एग्जाम्पल्स। मैं मिलता हूँ अगले क्लास में, देखने के लिए धन्यवाद।